ये वीडियो बनाने के टाइम मुझे ऐसा लगा कि दोस्तों मैं सेम वीडियो को दोबारा बनाने जा रहा हूं, क्योंकि मैंने कुछ दिन पहले Boult Audio X50 का रिव्यू किया था जो कि फ्लिपकार्ट में 1000 रुपए के लिए लॉन्च हुए थे। और आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Boult Audio X30 और ये आपको अमेजन पे 1000 रुपये के लिए देखने को मिलेगा। खरीदना होगा तो लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर से चेकआउट कर लेना। लेकिन उससे पहले एक प्रॉपर टेस्टिंग के साथ जानते हैं कि ये TWS आपके लिए कितनी अच्छी रह सकती है। और यहाँ पे मैं Music टेस्ट करने के लिए इस तरह से स्टीरियो माइक्रोफोन का यूज करने वाला हूँ और इसमें भी आपको 45 मिलीसेकंड की अल्ट्रा लो लेटेंसी मिल जाएगा। गेमिंग के लिए कितनी अच्छी है एक प्रॉपर टेस्टिंग के साथ जानेंगे। और गाइज यहाँ पर आपको 40 आवर्स की प्ले बाय टाइम मिलेंगे, लेकिन ये प्ले बाय टाइम अगर इसको आप 60% वॉल्यूम के साथ सुनोगे तो तभी मिल सकता है। 100% वॉल्यूम के साथ आप ये मान के चलो कि आपको लगभग 30 आवर्स की प्ले टाइम मिल सकता है, जो कि अगेन 1000 रुपये के हिसाब से काफी बढ़िया है। कॉल क्वालिटी कैसे रहेगी उसके भी टेस्ट करेंगे। और Boult Audio X50 में बहुत सारे फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन था जो कि इस वीडियो में कवर होगा, तो वीडियो को जरूर से अंत तक देखना बिना स्किप करे। अच्छा लगे वीडियो लाइक जरूर करना है, चैनल पे नए हो दोस्तों जरूर से सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि ऐसे यूजफुल कंटेंट जब भी आए आप उसको कभी मिस ना कर पाए। So hello everyone, my name is Abhijeet, welcome to our channel day by day. Box packaging की बात करें तो यहाँ पे आपको Boult Audio X30 देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। पीछे ये TWS की कुछ फीचर्स मिल जाएंगी। और बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको 3 मंथ की एक्सटेंडेड वारंटी मिलेगा। और इसको रिडीम करने के लिए जरूर से ये QR code को स्कैन करके प्रोसेस को फॉलो करना। तो टोटल यहाँ पे आपको 15 मंथ की वारंटी मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको एक रिवॉर्ड कार्ड देखने को मिलती है और एक आपको यूजर मैनुअल देखने को मिल जाएगा। TWS को चार्ज करने के लिए आपको टाइप सी की चार्जिंग केबल और कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स जरूर से अपने साइज के अकॉर्डिंग यूज कर लेना। और TWS की बात करें तो इसकी डिजाइन आपको एग्जैक्टली Boult Audio X50 के जैसे देखने को मिलेगा। ऊपर यहाँ पर आपको Boult Audio की ब्रांडिंग, सामने बैटरी इंडिकेटर लाइट और पीछे आपको टाइप सी की चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलती है। कंप्लीट यूनिट यहाँ पर आपको मैट फिनिशिंग में देखने को मिलते हैं। और हिंज की बात करें तो ये भी आपको अच्छी देखने को मिलेगी, ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन 1000 रुपए के हिसाब से देखा जाए तो इसकी क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। 1000 रुपीज के हिसाब से इसकी बिल्ड क्वालिटी डेफिनेटली आपको अच्छा देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हो 40 आवर्स की प्ले बाय टाइम होने के साथ साथ ये आपको काफी ज्यादा पॉकेटेबल देखने को मिलती है। आराम से इसको आप कैरी करके ले जा सकते हो। और ईयरबड्स की बात करें तो दोस्तों ये आपको स्टेम टाइप के डिजाइन में देखने को मिलेंगे। और बहुत जन के मन में ये सवाल था कि इस पे आपको टच कंट्रोल्स मिलती है या फिर बटन। तो गाइज यहाँ पे आपको टच कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगी और X50 में भी सेम है, दोनों में आपको टच कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। और सामने मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट देता हूँ कि इसकी टच कंट्रोल्स कैसे काम करेंगी। वैसे यहाँ पे आपको वॉल्यूम कंट्रोल जैसी फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर आप लेफ्ट ईयरबड को 3 बार कंटिन्यूसली टैप करोगे तो वॉल्यूम रिड्यूस होगा और वॉल्यूम को इंक्रीज करने के लिए आपको राइट ईयरबड को कंटिन्यूसली 3 बार टैप करना पड़ेगा। ये TWS में आपको 3 इक्वलाइजर मोड मिल जाएंगे, एक हाईफाई मोड, एक बैलेंस मोड और एक रॉक मोड। और गाइस इसको यूज करने के लिए आपको राइट ईयरबड को कंटिन्यूसली 4 बार टैप करना पड़ेगा और गेमिंग मोड को एक्टिवेट करने के लिए आपको लेफ्ट ईयरबड को 4 बार टैप करना पड़ेगा। यूजर मैनुअल में कनेक्टिविटी की डिटेल्स आपको ब्लूटूथ 5.2 देखने को मिलेगा। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में 5.2 मेंशन्ड है, अमेजन में 5.1। तो ये मान के चलो भाई इनके जो कनेक्टिविटी के जो डिटेल्स इतने एक्यूरेट नहीं है, लेकिन 10 मीटर के रेंज पे ये TWS बहुत अच्छी तरीके से काम करेंगे। IPS 5 की रेटिंग है तो हल्के फुल्के पानी के छींटे गिर गए या फिर स्वेट होता है वर्कआउट के टाइम में तो इन ईयरबड्स को कोई भी नुकसान नहीं होगा। और इन ईयर टाइप की फिटिंग होने की वजह से दोस्तों यहाँ पर आपको काफी बढ़िया फिटिंग मिल जाएगा, जिस वजह से आप इसको रनिंग या फिर वर्कआउट के टाइम में यूज करोगे तो ये इजीली नहीं गिरेंगे। और ईयरबड्स भी ज्यादा लाइट वेट नहीं कि ज्यादा हैवी नहीं है, जिस वजह से दोस्तों ये काफी कंफर्टेबल लगेगा। आप इसको लॉन्ग आवर्स तक बिना कोई दिक्कत के साथ यूज कर सकते हो। और ये TWS में आपको इंस्टेंट वेक एंड पेयर वाली टेक्नोलॉजी मिल जाएंगे, जिस वजह से इसकी ईयरबड्स को आप जैसे ओपन करोगे ऑटोमेटिकली ये लास्ट कनेक्टेड डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी कोडेक AAC तक का भी सपोर्ट मिल जाता है। और जनरली Boult Audio की मैक्सिमम ऑडियो प्रोडक्ट में आपको ड्राइवर साइज देने को नहीं मिलेंगे, तो जल्दी से इसका रियल टाइम टेस्ट करके देखते हैं कि इसकी Music क्वालिटी आपको कैसे देने को मिलती है। तो ये Boult Audio X30 की Music क्वालिटी आपको काफी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे और दोनों में X50 और X30 में आपको Music क्वालिटी को लेकर कोई भी फर्क नहीं है। जैसे Boult Audio X50 आपको अच्छी ऑडियो प्रोवाइड कर रही थी, इस पे भी आपको अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाएगी। यहाँ पे आपको जो 3 इक्वलाइजर मोड मिल जाते हैं, इस वजह से दोस्तों आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप जरूर से इसको यूज कर लेना, आपको यहाँ पे बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाएगा। ज़्यादा बेस चाहिए तो इसकी जो बेस मोड को स्विच कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों इसकी जो बेस मोड को यूज करने के बाद आपको डेफिनेटली काफी प्लेजेंट साउंड आउटपुट देने को मिल जाती है। ओवरऑल 1000 रुपए के हिसाब से इसकी ऑडियो क्वालिटी आपको काफी अच्छा मिल जाएगा। तो डेफिनेटली गाइस Music क्वालिटी को लेके कोई भी परेशानी नहीं है। बाकी जल्दी से इसका कॉल टेस्ट भी करते हैं और जानते हैं कि कॉल क्वालिटी आपको रियल टाइम में कैसे देखने को मिलेगी।
तो अभी ये जो आवाज़ आप सुन रहे हो, ये आवाज़ आपको इसी Boult Audio X30 से सुनाई दे रहा है। और दोस्तों इसका आपको कोड माइक की सेटअप, एनवायरनमेंट नॉइज कैंसलेशन जैसी फीचर देखने को मिल जाती है। और मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड में ट्रैफिक नॉइज को भी प्ले किया है, जिससे आपको अंदाजा मिल पाए अगर इसको आप आउटर कंडीशन पे यूज करते थे तो इसकी कॉल क्वालिटी आपको कैसे मिल सकती है।
तो जैसा आपने इसकी कॉल टेस्ट देखा दोस्तों, इसकी कॉल क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। इंडोर हो या फिर आउटडोर कंडीशन में आपको कॉलिंग को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो अभी जल्दी से करते हैं इसकी गेमिंग टेस्ट, जानते हैं इसकी जो 45 मिलीसेकंड की लो लेटेंसी कितनी अच्छी तरीके से काम करता है।
तो गेमिंग टेस्ट से आपने देखा दोस्तों, यहाँ पे आपको काफ़ी लो लेटेंसी मिल जाएंगे, जिस वजह से आप आराम से इसको गेमिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। और गाइज यहाँ पे X50 X30 में आपको कोई भी फर्क देने को नहीं मिलता है, बस आपको कलर ऑप्शन देने को मिलती है। X50 में आपको व्हाइट और ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन X30 में आपको एक ब्लू और ग्रे कलर का ऑप्शन मिल जाती है। आप अपने रिक्वायर्ड कलर के हिसाब से इन चारों में से किसी को भी चुन सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे प्राइस को देखेंगे, 1000 रुपये के हिसाब से ये एक ऑलराउंडर प्रोडक्ट है, जिसमें आपको अच्छी कॉलिंग, अच्छी Music, अच्छी गेमिंग के साथ साथ अच्छी बैटरी लाइफ भी मिल जाती है। तो डेफिनेटली ये एक रिकमेंडेड प्रोडक्ट है जिसका आप 1000 रुपये के लिए डेफिनेटली बाय कर सकते हो। और भी कोई डिटेल्स जानना होगा, कोई कंपैरिजन देखना होगा, जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा तो लाइक जरूर करना। आप चाहोगे तो मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो और ऐसे कंटेंट देखने के लिए जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Till that take care, bye bye.